Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Himachal Pradesh State Eligibility Test 2023 examination की तैयारी कर रहे सभी उम्मीदवारों के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंफॉर्मेटिव video मैं लेकर आई हूँ, जिसमें हम बात करेंगे कि क्या सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ लेने से आप लोगों का इस एग्जामिनेशन में सिलेक्शन पक्का हो सकता है या फिर नहीं। खास तौर पर यहाँ पर आज हम Paper 1 के बारे में बात करेंगे, जो कि सभी स्टूडेंट्स के लिए कॉमन और कंपलसरी पेपर होता है। सो, सबसे पहले स्टूडेंट्स आप लोगों को ये चीज समझनी है कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं एंड बहुत बार ऐसा भी होता है कि previous year questions as it is repeat किए जाते हैं, लेकिन इस पेपर में हिमाचल प्रदेश SET Exam में एक कंफ्यूजन वाली बात यह है कि ये एग्जामिनेशन 2017 के बाद अब 2024 में जाकर होने वाला है, तो क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को रिपीट किया जाएगा? तो इसका जवाब है कि आप लोगों के 10 से 15% चांसेस हैं कि previous year questions as it is आए। देखो क्यों? क्योंकि पहले जब एग्जामिनेशन हुआ था तो उस समय एजुकेशन पॉलिसी कुछ और थी, इस एग्जाम का सिलेबस भी कुछ और था। आपको पता होगा कि पहले इस एग्जाम में 3 पेपर हुआ करते थे, लेकिन अब जो एग्जामिनेशन है इसका पैटर्न चेंज हो चुका है, तो अब इस एग्जाम में सिर्फ 2 पेपर कंडक्ट करवाए जाएँगे। तो पैटर्न में, पेपर के सिलेबस में, डिफिकल्टी लेवल में बहुत ज्यादा बदलाव आए हैं। इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़कर जरूर जाइएगा, बट उस पर पूरे तरीके से डिपेंडेंट रहना पॉसिबल नहीं है कि वो आपका सिलेक्शन दिलाए, ये चीज पॉसिबल नहीं है। तो अब कैसे सिलेक्शन होना चाहिए ये हम बात करेंगे। सो स्टूडेंट्स, एग्जामिनेशन के लेटेस्ट पैटर्न और लेटेस्ट डिफिकल्टी लेवल को ध्यान में रखते हुए हम Paper 1 का कंप्लीट कोर्स आपके लिए लेकर आए हैं, जहां पर एग्जाम से पहले आपका फुल सिलेबस Video Lectures के साथ हम पूरा सिलेबस कवर करवाने की 100% श्योरिटी देते हैं। हिंदी एंड इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में ये कोर्सेज अवेलेबल है, जहां पर बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में रियल लाइफ एग्जाम्पल्स के साथ, बहुत ही ईजी ट्रिक्स के साथ आपके पहले सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाए जाएंगे। उसके बाद एमसीक्यू प्रैक्टिस के साथ साथ आपको कुछ ट्रिक्स बताई जाएंगी जिससे इजीली करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई किया जा सकता है। साथ ही फुल सिलेबस मॉक टेस्ट है, जिसमें से चांसेस रहते हैं कि एज इट इज क्वेश्चन जरूर आएंगे एग्जाम में। फुल सिलेबस नोट्स पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिसकी खास बात यह है कि इसको आप आसानी से अपने मोबाइल फोन में कभी भी कहीं भी पढ़ सकते हो। एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की जैसे हम बात कर रहे थे, ये 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक हम आपके लिए लेकर आए हैं, जहां पर सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे SET Exam के, वो भी सॉल्यूशन एंड डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। देन यहाँ पर आपको मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस की सीरीज मिलेगी एंड मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की सीरीज मिलेगी हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में। बहुत ही ज्यादा बेस्ट क्वेश्चन बैंक है, सारे एग्जामिनेशन के एनालिसिस के बाद ही इसको बनाया गया है एंड इसमें से जरूर क्वेश्चंस आएंगे एंड यही आपको सिलेक्शन लेने में मदद करेगा। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, टू थाउजेंड रुपीज। जब तक आपका एग्जाम क्वालिफाई नहीं हो जाता स्टूडेंट्स, तब तक आप इस एक ही बार फीस देकर इस कोर्स का बेनिफिट उठा सकते हो। गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिए। फ्री वीडियोस के लिए Global Online ऐप को डाउनलोड करना होगा। स्टोर सेक्शन पर जाकर सर्च बार में सिर्फ कोर्स का नाम लिखिए। कोर्स का ओवरव्यू अच्छे से पढ़ने के बाद कंटेंट पर जाकर आप देख सकते हो यहाँ पर डेमो वीडियोस अवेलेबल हैं, मॉक टेस्ट हैं दोनों लैंग्वेजेस में, यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको थियोरी लेक्चर्स, एमसीक्यू लेक्चर और टेस्ट मिल जाएंगे। साथ ही सेपरेटली मेरे सेशंस हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो हिंदी इंग्लिश बायलिंगुअल दोनों लैंग्वेजेस में पढ़ना चाहते हैं। इसमें अप्रोक्सीमेटली 200 से भी ज्यादा वीडियोस अभी आ चुकी हैं जो कि एग्जाम में आपको गारंटी देती हैं कि अगर आपने सिर्फ ये भी पढ़ लिया ना तो भी काफी है। सो गिवन नंबर्स पर भी कॉन्टैक्ट करके आप इसकी पूरी जानकारी ले लीजिए। साथ ही आपको यहाँ पर इस कोर्स में हमारे एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया जाएगा जहां पर आपका कोई भी सवाल है आप सिर्फ ग्रुप में भेज दीजिए, हम एजुकेटर्स आपके सारे सवालों का जवाब वहां पर देंगे। आपको वन ऑन वन भी सारी फैसिलिटी यहाँ पर दी जाएगी। बस आप लोगों को इस कोर्स को ज्वाइन करना है। ओके, सो इसके साथ ही जैसा कि हमारा डिस्कशन चल रहा था कि क्या प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट होते हैं, सो मैंने आपको बता दिया कि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन क्योंकि एग्जाम का पैटर्न चेंज हुआ है, बहुत ज्यादा सालों के बाद एग्जाम हो रहा है, तो हम पूरी तरीके से इन पर रिलाई नहीं कर सकते। अब स्टूडेंट्स अगर आपके पास अभी तक प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस नहीं हैं तो मेरे पास उसकी पीडीएफ्स अवेलेबल हैं सॉल्यूशन के साथ, जिसमें कि 2014, 2016 और 17 के क्वेश्चंस हैं। ओके, सो अगर वो आपको चाहिए बस एक बार कमेंट करके कह दीजिए, मैं आपके साथ पीडीएफ शेयर कर दूंगी कमेंट सेक्शन में ही। आप लोगों को बहुत एक हेल्प हो जाएगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से कि कैसा पेपर आता है, पहले कैसा पैटर्न रहता था, क्या-क्या चीजें रहती थी। इसी से आपको एक क्लियर आइडिया भी हो जाएगा कि कैसे आगे आने वाले पेपर की तैयारी करनी है। जो स्टूडेंट सोच रहे हैं कि हम सेल्फ स्टडी से कर लेंगे तो उनके लिए थोड़ा सा ये चेंजेस रहेंगे, क्योंकि देखो सिलेबस चेंज हुआ है तो आप लोगों को समझना बहुत जरूरी है कि क्या पढ़ें क्या नहीं। तो आप लोगों की मर्जी है, बट फिर भी एक अगर गाइडेंस के अंदर आप तैयारी करते हो तो आप लोगों के लिए बेनिफिशियल ही रहेगा। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.